Hello guys, welcome back to M C B. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ rcb का बेस्ट प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है। और गाइज ये भी बताएंगे कि यह मैच कितने बजे से स्टार्ट होगा और किस स्टेडियम पर यह मैच खेला जाएगा और क्या इस मैच में rcb की जीत होगी या फिर नहीं, ये भी बताएंगे गाइज। तो गाइज पूरा डिटेल के साथ इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाले हैं, तो एंड तक इस वीडियो को जरूर देखें ताकि इस वीडियो में आपको बताए गए इंटरेस्टिंग फैक्ट आप मिस ना कर पाए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा विनती है कि वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि हमें भी पता चले कि अभी भी rcb के सच्चे वाले फैन मौजूद है। और चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि rcb ने अपना पहला मैच शानदार तरीके से जीता एस आर एच को हराकर। तो गाइज क्या किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ जो rcb का पहली मैच का प्लेइंग इलेवन था, क्या इस मैच में वही प्लेइंग इलेवन रहेगा या फिर कुछ चेंजेस भी होंगे? तो गाइज एंड तक जरूर देखें इस वीडियो को ताकि आप rcb का बेस्ट प्लेइंग इलेवन जान पाए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक शानदार
पहले एक शानदार ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ, उसका नाम है माई इलेवन सर्कल ऐप, जो कि एक फैंटेसी क्रिकेट ऐप है। इस ऐप की खास बात यह है कि हम इस ऐप पर सौरव गांगुली, वाटसन और राशिद खान जैसे चैंपियन के साथ खेल सकते हैं। और गाइस फैंटेसी क्रिकेट खेलना बहुत आसान है। आप दोनों में से दो प्लेइंग टीम के ग्यारह खिलाड़ी को चुनें और अपना खुद का टीम बनाएं। और गाइस I P L दो हज़ार बीस में माई इलेवन सर्कल पर सौरव गांगुली अपनी टीम बना रहे हैं, तो आप उन्हें हरा सकते हो और अपना कैश दो गुना कर सकते हो। और साथ में हर व्यक्ति हर हफ्ते करोड़पति भी बन सकता है। और गाइस जीते हुए राशि सीधे आपके खाते में ट्रांसफर हो जाएगा। और गाइस हर डिपॉजिट पर आपको पंद्रह सौ का बोनस भी प्राप्त होगा। तो गाइस अभी जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड कीजिए। और अगर गाइस आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से इस ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको बीस परसेंट का कैशबैक भी मिलेगा। तो जल्दी जाइए और डाउनलोड कीजिए।
So guys Kings eleven Punjab versus R C B का मैच चौबीस तारीख को शाम सात बजकर तीस मिनट पर Dubai international cricket stadium Dubai में खेला जाएगा। मतलब कि गाइस जिस स्टेडियम पर rcb का पहला मैच हुआ था उसी स्टेडियम पर यह मैच होगा। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट किए rcb का प्लेइंग इलेवन के बारे में जान लेते हैं जो किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ होने वाला है। तो गाइस rcb के लिए ओपनिंग करेंगे फर्स्ट नंबर पर devdutt padikkal, सेकंड नंबर पर एरन फिंच। सो गाइस पहले मैच में ही devdutt padikkal और एरन फिंच शानदार प्रदर्शन किए थे, तो जरूर किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ भी अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे। फिर उसके बाद गाइस rcb का मिडल ऑर्डर बैट्समैन कुछ इस तरह से होने वाला है। थर्ड नंबर पर विराट कोहली, फोर्थ नंबर पर ए बी डिविलियर्स जो पिछले मैच में ताबड़तोड़ रन बनाए थे, फिफ्थ नंबर पर josh philippe, सिक्स नंबर पर शिवम दुबे। सो गाइस जरूर किंग्स इलेवन पंजाब के खिलाफ rcb का मिडल ऑर्डर बैट्समैन का बल्ला बढ़ चढ़कर बोलेगा। फिर उसके बाद गाइस rcb का बॉलर कुछ इस तरह से होने वाला है। सेवेंथ नंबर पर वाशिंगटन सुंदर, एट नंबर पर उमेश यादव या फिर पवन नेगी। क्योंकि गाइस आप सोच सकते हो कि rcb की पहले मैच में स्पिनर का दबदबा था जो दुबई में rcb ने पहला मैच खेला था, तो जरूर उमेश यादव की जगह पवन नेगी को rcb में मौका मिल सकता है। फिर उसके बाद गाइस नाइन्थ नंबर पर नवदीप सैनी, टेंथ नंबर पर डेल स्टेन, इलेवेंथ नंबर पर युजवेंद्र चहल। सो गाइस यह होने वाला है rcb का playing eleven Kings eleven Punjab के खिलाफ। सो गाइस इस मैच में जीत के बात करें तो किंग्स इलेवन पंजाब दुबई के स्टेडियम में I P L दो हज़ार बीस का पहला मैच हारा था और इसी स्टेडियम पर rcb ने अपना पहला मैच शानदार तरीके से जीता था। तो गाइस rcb का पलड़ा किंग्स इलेवन पंजाब पर भारी रहेगा इस मैच में और पक्का इस मैच में rcb की ही जीत होगी।
सो गाइस, आपको क्या लगता है कि इस मैच में किस टीम का जीत होने वाला है? तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। Take care, bye bye.